कि पैनेली ने दे दिया दोगा जेंबर टूट गया है इसका लिकेज हो रहा है ऑई उλά है टुट कर दो इसकंड़ ईया है जाँ ती तो फाइनली निकल रहे हैं चाटा जाती के ढावे से तीक अटी बाई नेक्स टाइम पिर रहेंगे चंदी रही तो अब यह पूला रूट ऐसा ही रहेगा अब यह पूला रूट ऐसा ही रहेगा अब यह थान ने हालत खराफ कर लखी है अब जागे थोड़ी केट की हालत शही है अब में दर तो भी है आजाज हो रहेगा तो कि यह भाई यह क्या कर दो अरे पानी था पानी बोट लॉला अब तो अब थोड़ी ठंग लगने कम हुरी है और आगे का कोई बड़ोसा नहीं है और क्या-क्या देखना पड़ जाए कोई भी भरोसा नहीं है क्योंकि जो चीजे देखते वे मैं आ रहा हूं तो से जाप से एक्सपेक्टेड नहीं था कि यह व्यू मिलेगा लेकिन मिल गया और बहुत ही अच्छा था लेकिन ज्यादा च्छान में सांस फूलती है और लाद के टाइम आक्सिजन कम हो जाती है तो प्रॉब्लम होती चली जाती है और उपर से खाना भी टाइम पे नहीं मिले और खाना भी नहीं खाया वह हो तो हैड़ेक हो जाता है और हैड़ेक की वज़े से बारा बच जाती है इड़िटेशन जलु हज़ाता है अब यह फ्रोक्ति किल में का रोड पूरा थीहान आए पुरा यहान ऄएपटे रहेंगे देखते रेंगे मजे करेंगे मजे लेते रहेंगे रजारों के रोडों के वार्टर क्रॉसिंग अने माइक है बहुत फतरना खतरना बार्टर क्लासिंग थी जब तक मैं आया जब तक तो थी अब पता निए यज दो कि दिखा एंगे नहीं होगी दो डिखायाइग झुरा मत्या मट्टी नहीं दोरा है। दूरी है तोडा रखाया थे ठीच दोर्बाद दूर्खाया थे चुट मुह भर्दियां अब बही या घ्या को डैज बोल पी क्या दिखाय 003 तो मैं गॉड्ट बहीं रेडबूल पी रहे हैं। बहीं के रेडबूल में रिख गई। कर दो को दो अब कि पूरा लोड असा ही है वह जैसे नदी हुआ करती थी ये पूरी वहाँ से लेकर यहां तक तो जैसे जैसे नीचर चींज हो रहा है, जैसे जैसे हम लोग भी नेचर की केर कर नहीं बंद करती है, पॉलीशन भरता गया है, नदी छोटी होती गई, परे रोड बना दिये, तो इस रोड पे पूले पे वही उस पत्सर हैं जो नदीयों के नीचे मिलते हैं, वैसा ही रोड मैं बूला तो आप लोगों को दिख रहा होगा कि कैसा रोड है, और ये रोड फेट मनाली तक ऐसा ही रहेगा, और बहुत बुरी हालत हो चुकी है, पूरा कहीं भी कोई रोड नहीं है, और देख के और तालानी कुरती है, और ये चेंबर पे तो नहीं अरजा है, कोई स्टून आ करके ऐसे तो नहीं हो जाए, वैसे तो नहीं हो जाए, तो, तब जॉब है, और एक पर मनाली, बहुत जंग, फिर उसके बाद आप लोगों को बताँगा, कि ऐसा क्या है, जो मैंने कर दिया है, पत्थर का रोड है, पूरा, पत्थर, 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 इन पत्थरों के उपर से चलाते हुए जाने पड़ता है, तो, बहुत तफ, साइकल है, यहां की, बहुत मैनत लगती है, हाथ, तो, ऐसे हो जाते हैं, जैसे, क्या बताऊं मैं, क्योंकि लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट ही रहता है, पूरा हैंडल, विल्कुल स्ट्रेट तो चलाई नी सकते, इस पे, कि देखिये, यह, देखो, भाई, पत्थर, यह, पत्थर, यह, पत्थरों के उपर से, पूरा रूट ऐसे ही है, ऐसे ही चलानी पड़े लुए और और अप्शन है नी, इस इस द लास अन फइन और अप्शन, लेफ्ट एफ्ट ने गोईन तो, काजा तो मिनाली, हिमालिन वाले भाहिया सॉक्स पहन रहे हैं गीले हुए देन के वार्टर क्रोफिंग में तो ही इस चेंजिंग फिस सॉक्स ओ माई गाड वाट दफट ओ देख रहे हो आप किस तरह का रोड है किस तरह का व्यू है और किस तरह की मैनत लगती है यहां तक आने में यहां पर बाइक चलाने में और अगर मैं एक सोलो आता के टियंदे तो आज मनाली होता किसी भी आलत में मनाली होता क्योंकि वह हलकी है और यह थोड़ी भारी है लेकिन यह लेकर आया हूं तो इसको लाने के पीछे भी एक कारण यह है कि मनाली पहुंच के बता हम आया अभी नहीं क्या बात है भाई वाटर क्लॉसिंग भतम हो गई कि अब यह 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 लोकेशन पर रुके हैं रोड से थोड़ा सा नीचे उतर के अब तो यह व्यू है मेरे पीछे का यह खड़ी हमारी बैनली और यह बैनली मनाली पहुंच मैं आप लोगों बताऊंगा कि यह बैनली और वैनली उसे खास क्यों है क्या रीजन है क्या चीज इसको और उसे खास बनाती है तो मेरी महनत है बहुत ज्यादा महनत लगी है मेरे को यह सब करने में सो अब थोड़ी दो चार फोटोग्राफ्स यहां ले कर गया फिर आगे नगी इस तो सामने आप आज देख रहे हो यह एसिया का सेकेंड लाजर्ज ग्लेशियर है इसको कहा जाता है बड़ा शिक्री आ बहुत फतर नाक आफ रोड़िंग है और अच्छा अभी तो पानी नहीं है और मेर को लग रहा है आगे वाले नाले में पानी होगा अगर वह बॉटर क्रॉसिंग चालो हुई तो हालत थराब होने वाजी है मैं बहुत यह पानी है कि मैं इदर चोटी तक देख रहा हूँ है इस भी बरफ कर चोटी पर चाहता नहीं है इदर चड़ा के जल्ड़ा है da oh my god, dry यह वो Autётсяस्य का अट गौ्सिंग भी वो a टका यहा उटी atique मैं आपनी अलस्पराब कर दी उर्णव द्दक में आपनी सारड़ द्नउ आलस्ट कि कर दो अ ऩा है इनगान है यह ईन्ही थिक्र AWSP उर्द इन गाने दो जासे सही है आगे जैसा अभी रोड है ना यह यह ऐसा ही रोड मिलेगा आपको 60-70 km फिर उसका लोसर के बाद रोड बिलकुल क्लियर है स्मूथ हईवे है काजा तक ओ भाईया अभा अभा इता टफ नहीं था अभा मैं पेदा तो तो या तोड़ा मुझे लग रागे तक है तोड़ा अभा बाइटा आग या पेद पी यह पूरा वाटर क्रॉसिंग हुआ करता था तो बाट पानी नहीं है नहीं तो हालत खड़ा बजाती और क्योंकि एक दो बार हुई हुई है इंट्रसेप्टर और कई तुई जो पे और यह पुल बना दिया यह भी वाटर ग्रॉसिंग दी पत्थरों के उपर से आना पड़ता था सब चो बड़ी दिक्कत आती थी दर लगता था सब्सक्राइब और बैनली ने दिया धोका ऑईल चेंबर में कोई पत्थर लग गया तो इस वज़े से ऑईल लिकेज हो रहा है है सो कि अभी कोर्षेत कर रहा हूं को कि विकल śux कि यह है कि यहां लिके गदा है वह बहुती बूरा निकला हूं अभी छंख बबाएक और्स difference बाइया जो मेरे साथ आयते वो दोनों भचे पड़े हैं तो मैं उन्नी का वेट कर रहा हूं ये रास्ता क्लियर हो तो फटा पड़ जाओं उनको बैठाओं बाइक पे बाइक को लूट करूं उनको बैठाओं वह भी बेचारे भूगे पैसे परिशान हो रहे होंगे अर आज जो प्रॉब्लम होई है उसके बारे में क्या ही बता हूं बहुत बुटी हालत हो रखे पूरा मूर खरा हो रखा है अब कल जाकर गे सबसे पहले तो इसके इंजन में आलकेफुल की वैल्डिंग करवा कर गे इसको सीगी तर जापूर लेकर जाओं लेकर कर गे पर इसको रिपेर कर भा हूं जापूर में नक्च अच्छे से अभी तो सुबह से कुछ खाया भी नहीं है ना पानी पिया ना बहुत बुड़ी आदा थे बैनली से एक्सपेक्टेट नहीं था कि इतनी नीचे यह रहेगा मैं इसलिए 500 फाइव टू एक्स लेने में इंटरस्टेट था लेकिन सब ने खाय कि नहीं हाई वह सब रहती तो इसमें इतनी प्रॉप्लम नहीं थी चब फिर भी कोई बात नी लेकर के आते हैं यू ऐसा है बिल्कुल शांदर व्यू हो रखा है कि आया गया कुछ लाइट ओन करना प्लैसलाइट अब आगए हमारी गाड़ियां ले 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 लिए यह बैनली अपलोड होते हुए और रात के बजने हैं ग्यारा यहां से अब इसको लेकर के जाएंग मानाली और फिर मानाली के बाद इसको उतार के रखेंगे फिर सुबह करवाएंगे इसकी प्रॉब्लम सॉल्व